आपकी जुबान, हमारी आवाज, देखते रहिए मेरा उलहास हर इंसान के लिए स्वस्त रहना बहर जरूरी है इसलिए मेरा उलहास TV News की टीम आपको रूबरू कराती है किसी न किसी योग शिक्षक या वेशे शग्य से जो आपको देते हैं स्वस्त और फेट रहने के टिप्स जैशरी किष्ण, मैं डॉक्टर राम श्यतानी, स्वामी शांतिय प्रकाश, प्राकर्तिक चिकस्ता और योग अंदर से आज के तनाव बड़ी जिन्दगी में मैं बात करना चाहूंगा माइगरिन की, माइगरिन याने सरदर्द, कभी बुड़ा सरदर्द तो कभी आदा सरदर्द, इसमें मैं आपको कुछ गरेली नुकसे बता कर, इस बिमारी को जड़ से निकालने की सला दूँगा, सबसे पह काम, इलर्जी, और पेट संबनी बीमारियों से भी इनका ये होता है, जैसे कब्स, गैस, एसिट्री, ये भी इनके बहुत से कारण है, हम लोग कारण हटाएंगे, तो बीमारी निकल जाएगी, मैं कुछ आज गरेली नुन उसके आपको बताने जा रहा हूँ, आकी पंचर म मैंने देखा हुआ है, काफी लोगों को दो, चार, पांच सिटिंग में एकदम आराम हो जाता है, और इसमें कुछ प्रेशर पॉइंट भी है, जैसे कि ये हाथ है, हाथ थम और पहली उंगली के बाजों में, यहां दबाने से, यहां प्रेसर करने से, तो आपका सरदद में एकदम आराम हो जाए, और यह अंगुठे में भी ऐसा प्रेस करने से भी आपको आराम हो जाएगा, और इसमें कुछ मुद्राएं भी काम करती है, जैसे एक संजीनी मुद्रा है, यह हाथ का, पहला अंगुठा, इसमें जो पहले उंगली, यहां दबा कर, उपर से दो आगरेन में छोटकारा मिलेगा, लेकिन यह आपको सिर्फ 15 मिन्टे तक करनी है, दिन में एक यां दो बार कर सकते हैं, योग, योग में भी इसका बहुत अच्छा काफी रिजल्ट दिखा पाया गया है, जैसे के अनलों विल्लों, उसमें भी बेतरी तरीके से फाइदा है, जैसे जीब है हमारी, थोड़ी सी बाय निकाली, अंगुटा और पहले युगरी से, दो मिन्ट तक पकड़ कर रखें, तो सरदद में फौरान आरम हो जाएगा, गाय का गी भी इसमें बहुत काम करें, गाय का दूद और गाय का गी भी इसमें बहुत काम करें, रात को न डाल कर पीने से काफी आराम हो जाता है, और मैं आपको एक सराद दूँगा, सूरे उद्या से पहले, तीन-चार जिले भी आखा कर, उपर से गरम गाय का दूद पीने से भी सरदद में आराम हो जाता है, यह जो आपको टेकनिक में ने सिखाय हुआ है, उसमें से काफी अच मेरा उलहाज